Good morning students, आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में। जैसा कि आप सभी को पता है कि आज हम क्लॉक का पार्ट फोर पढ़ने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Let's crack UPSC CSE with India's largest learning platform, और वे आप सभी जानते हैं वे है Unacademy. देखिए, यदि आपने बेटा अभी तक प्लस या आइकॉनिक में Subscription नहीं लिया है तो जल्दी से प्लस या आइकॉनिक में Subscription लें। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं आप सभी से कहता हूं कि नो सिलेक्शन विदाउट Subscription. उसका रीज़न क्या है, यदि आप Subscription लेते हैं तो आपको डेली लाइव क्लासेस मिलेंगी, लाइव टेस्ट मिलेगा, अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा, प्लस एक्स्ट्रा कोर्स मिलेगा, मतलब प्री प्लस मेंस और प्लस मॉक इंटरव्यू, इन सभी की प्रिपरेशन एक ही Subscription में रहेगी बेटा जी। ठीक है, देखिए आप सभी ने यदि Unacademy Learning App download नहीं की है तो जल्दी से Unacademy Learning App download करिए, क्योंकि आपको पता है कि daily Monday to Saturday four to five मेरी Unacademy Learning App पर क्लास होती है। अभी मैंने उसमें कॉम्प्रिहेंशन कंप्लीट करा है, प्रेजेंट में हम उसमें रीजनिंग का मॉक टेस्ट पढ़ रहे हैं। ठीक है, चलिए मेरे बारे में लगभग सभी स्टूडेंट जानते हैं, मैं Pankaj Agarwal आपका रीजनिंग गुरु लास्ट नाइन ईयर से पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, यदि आप प्लस या आइकॉनिक में जुड़ते हैं बेटा जी तो उसका बेनिफिट क्या है? उसका बेनिफिट बेटा जी ये है कि आपको इंडिया के हंड्रेड प्लस top educator से पढ़ने का मौका मिलता है। ठीक है, यदि आप UPSC CSE का Subscription लेते हैं तो इसका बेनिफिट क्या है? आपके लिए polity, geography, science and tech, environment, ecology, art and culture, इन सभी की क्लासेस आपको एक ही Subscription प्रोवाइड रहेंगी। ठीक है, इवन आपके ऑप्शनल कोर्सेज हो गए और आपके आंसर राइटिंग कोर्सेज भी हो गए, वो भी आपके एक ही Subscription में रहेगा। ठीक है, अब देखिए ये हमारा जो प्लस का जो नया स्ट्रक्चर है उसमें आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर थर्टी सिक्स मंथ का भी एक ऐड कर दिया गया है। मतलब यदि आप वन ईयर के लिए प्लान लेते हैं तो उसमें फीस है forty nine thousand five hundred, two year की फीस है सेवेंटी टू थाउजेंड और थ्री ईयर की फीस है नाइन्टी थाउजेंड। बट आप यदि मेरे साथ जुड़ते हैं तो आपको अप्लाई करना होगा P A zero one. After discount आपकी फीस हो जाएगी forty four thousand five hundred fifty rupees, two year की हो जाएगी सिक्सटी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड और थ्री ईयर की हो जाएगी एट्टी वन थाउजेंड। ठीक है, यदि आप आइकॉनिक प्लान में जाते हैं तो आइकॉनिक में एडिशनल फीचर्स क्या है, पर्सनल कोच मिलेगा, डेली मेंस के क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस रहेगी, स्टडी प्लानर रहेगा और पर्सनलाइज फीडबैक रहेगा। इसमें आपकी जो वन ईयर की फीस है वो है sixty nine thousand five hundred, after discount वो फीस हो जाएगी sixty two thousand five hundred fifty rupees. यदि आप टू ईयर के लिए जाना चाहते हैं तो उसमें आपकी फीस है one lakh seven thousand, after discount fees हो जाएगी नाइन्टी सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड। और यदि आप थ्री ईयर के लिए जाते हैं तो आपकी फीस है one lakh forty one thousand, after discount fees हो जाएगी one lakh twenty nine thousand six hundred, तो one lakh twenty six thousand nine hundred. But आपको ध्यान रखना है कि आपको अप्लाई करना होगा पी ए जीरो वन। ठीक है, ये मेरा रेफरल कोड है।
देखिए Unacademy ने ऑप्शनल कोर्सेज के लिए भी Subscription स्टार्ट कर दिया। इसमें वन ईयर की फीस है twenty seven thousand five hundred, after discount बेटा जी ये फीस हो जाती है twenty four thousand seven fifty rupees, ठीक है। आप ऑप्शनल अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, one year, two year, three year के लिए। देखिए आपके सामने एक फिर से विनिंग कॉन्टेस्ट आया है जिसमें आप बहुत कुछ जीत सकते हैं। वो 20 दिसंबर को हो रहा है और उसका टाइमिंग है 11 ए एम मॉर्निंग, ठीक है। इस कॉन्टेस्ट का फॉर्मेट क्या रहेगा, 45 मिनट्स का कॉन्टेस्ट रहेगा, 60 क्वेश्चन रहेंगे, 30 कॉम्बैट्स रहेंगे, 6 सेक्शन रहेंगे, रिलेटिव स्कोरिंग रहेगा, अल्टरनेटिव संडे में आपका कॉन्टेस्ट चलेगा। इसमें यदि आपकी फर्स्ट से सेकंड रैंक के मिड आती है तो आपको थ्री मंथ का Unacademy Subscription मिलेगा या अमेजन का गिफ्ट कार्ड मिलेगा। या आपकी फोर्थ से 150 रैंक आती है तो आपको थाउजेंड रुपीज़ का अमेजन का गिफ्ट वाउचर कंफर्म मिलेगा, ठीक है। जैसा कि आप सभी को पता है कि UPSC CSE 21 में केवल सिक्स मंथ रह गए हैं, तो 27 जून का आपका वो एग्जाम है। उसी को ध्यान में रखते हुए let's crack UPSC CSE 2021 with champions के लिए एक बैच स्टार्ट किया गया है जो फिफ्टीन ऑफ दिसंबर से स्टार्ट हो चुका है। जैसे कि आप देखते हैं कि फोर्टीन दिसंबर से भी एक बैच है, ट्वेंटी टू के लिए फोर्टीन दिसंबर से और ट्वेंटी थ्री के लिए भी फोर्टीन दिसंबर से। तो आप किसी भी बैच में यदि Subscription लेते हैं तो आपको अप्लाई करना होगा पी ए जीरो वन, इससे आपको टेन परसेंट का एडिशनल ऑफ रहेगा, ठीक है। चलिए, यदि आपने अभी तक हमारे साथ Unacademy Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा है तो जल्दी से उसको ज्वाइन करें। उसके लिए आपको सर्च करना होगा Unacademy अंडरस्कोर Pankaj Agarwal. इससे आपको हमारी क्लासेस की सारी इन्फॉर्मेशन और लिंक मिलते रहेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लॉक का पार्ट फोर, ठीक है बेटा। चलिए देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्या करा, वह समय बताइए जब चार और पांच बजे के बीच सुइयां सुइयों के मध्य तीस अंश का कोण होगा, ठीक है। पहला टाइम चार बजे है, दूसरा टाइम है पांच बजे। तो इसको जल्दी से आप सॉल्व कर लीजिए, फिर मैं इसकी शॉर्ट ट्रिक आपको बताता हूं। वह समय बताइए जब चार और पांच बजे के बीच सुइयों के मध्य तीस अंश का कोण बनेगा। देखिए इस क्वेश्चन को मैं प्रॉपर मेथड और शॉर्ट ट्रिक दोनों से बताऊंगा, बट मैं सोच रहा हूं कि प्रॉपर मेथड से ना बताऊं, उसमें थोड़ा क्वेश्चन आपको टफ लगेगा, बट प्रॉपर इसलिए बताऊंगा ताकि आपको लगे कि सर ने इजी मेथड कितना अच्छा बताया, ठीक है। तो जल्दी से एक मिनट का समय आपके लिए, जो आपने स्टॉप वॉच लगा रखी होगी वो चल रही होगी आपके साथ में। जैसा कि आपको पता है कि रिकॉर्डेड क्लास है, बट मैं चैट बॉक्स में देखता रहता हूं कि किस स्टूडेंट ने सही आंसर देने के बाद डिलीट किया या किस स्टूडेंट ने आंसर नहीं दिया, ठीक है।
तो चलिए मैं इसका प्रॉपर मेथड बता देता हूँ। मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था, थीटा बराबर hour difference M into thirty plus minus minute upon two. अब यहाँ पर उसने आपको थीटा कितना दिया है, थर्टी डिग्री दिया है। आपको आवर का नंबर पता है फोर है, मिनट आपको फाइंड आउट करने तो एम अपॉन फाइव कर लेंगे क्योंकि मिनट पता नहीं है, फाइव के मल्टीपल में आया ना है, इंटू थर्टी। अब देखिए आपको पता है कि यदि आवर वाली सुई यहाँ पर है तो मिनट वाली सुई लगभग यहाँ पर होगी, तो आपके मध्य में ये तीस अंश का कोण बन जाएगा। इसका मतलब आवर वाली सुई आगे रहेगी तो यहाँ पर प्लस का साइन आ गया, प्लस हमने कर लिया एम वाई टू, इसको सॉल्व कर लीजिए। और ये थीटा के प्लेस पर कितना आ जाएगा, थर्टी डिग्री आ जाएगा। मैंने यहाँ पर ये थीटा ही लिख दिया, इसको थर्टी लिख लीजिए, ठीक है, ये आपका थर्टी आ गया। तो इसको सॉल्व कर लीजिए, एलसीएम ले लिया, थर्टी बराबर कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा twenty minus M upon five into thirty plus M by two. इसको सॉल्व कर लीजिए, फाइव सिक्स या थर्टी, इसका मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, थर्टी बराबर one twenty minus six M plus M by two. यदि पूरे का एलसीएम लेते हैं तो कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा, आ, मैंने डायरेक्ट कर दिया है सिक्सटी बराबर two forty minus twelve M plus M, ठीक है, तो कितना हो जाएगा इधर आके माइनस का, तो sixty minus two forty minus eleven M, तो हो जाएगा minus one eighty minus eleven upon M, minus से माइनस कैंसिल, तो वन एट्टी अपॉन आ गया ये इलेवन, ठीक है। अब यदि हम वन एट्टी को देखते हैं तो ये आपका sixteen whole four upon eleven आ जाएगा लगभग, ठीक है। तो इसका मतलब आंसर क्या आ जाएगा, चार बजकर सोलह सही ग्यारह मिनट। इसका मतलब बी आंसर आ गया। बट ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो गया, इसको नोट नहीं करना है, इसको केवल समझना है, ठीक है। एक मेथड तो ये है, बट अगर मुझसे पढ़ रहे हो तो इस मेथड के लिए तो मुझसे नहीं पढ़ रहे हो। अब देखो शॉर्ट ट्रिक क्या है, कितने डिग्री का डिफरेंस है, थर्टी। थर्टी डिग्री का डिफरेंस कितने मिनट में कवर होगा, पांच मिनट में। अभी दोनों सुइयों में कितने मिनट का अंतर है, तीस, हो गया सॉल्व। सॉरी अभी दोनों सुई में कितने मिनट का अंतर है, बीस मिनट का, ठीक है। तो twenty minus five into twelve upon eleven कितना हो जाएगा, fifteen into twelve upon eleven, one eighty upon eleven, answer क्या आ जाएगा, चार बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट। समझ में आ गया। फिर से समझिए, जो भी हमारे डिग्रीज होंगे उसको हम क्या करेंगे, सिक्स से डिवाइड कर देंगे, तो हमारे पास मिनट आ जाएंगे कि मतलब दोनों सुइयों में कितने मिनट का अंतर होना चाहिए। सपोज करिए अगर नाइन्टी डिग्री देता तो नाइन्टी को सिक्स से डिवाइड करो तो कितना आ जाएगा, पंद्रह मिनट। इसका मतलब दोनों सुइयों में पंद्रह मिनट का अंतर होगा। तो इसका मतलब अभी दोनों सुइयों में कितने मिनट का अंतर है, बीस मिनट का अंतर है। बीस में से हमने क्या करा, ये वाले पांच मिनट घटा दिए। इसका मतलब इसका मतलब यदि मिनट वाली सुई पंद्रह मिनट आगे चल जाएगी तो आपका ये पांच मिनट का डिफरेंस रह जाएगा। तो यहाँ पर आपका थर्टी का एंगल बनेगा। तो आंसर क्या आएगा फर्स्ट क्वेश्चन का, चार बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट। आई थिंक लगभग सभी की समझ में आ गया होगा। ठीक है, एक बार मैं फिर से बता देता हूं क्योंकि मैं अपने स्टूडेंट्सों को अच्छे से जानता हूं। देखिए वो कह रहा है तीस अंश का कोण बनाना है। अभी यहाँ पर कितने मिनट का अंतर है? बीस मिनट का अंतर है, और आपको पता है कि तीस अंश का कोण पांच मिनट के अंतर पर बनेगा। इसका मतलब लगभग मिनट वाली सुई यहां कहीं आ जाएगी, तब ये पांच मिनट का अंतर रहेगा इन दोनों में। तो अभी अंतर कितने का? बीस मिनट का। इसका मतलब twenty minus five into twelve upon eleven. इसको सॉल्व कर लेंगे तो आंसर कितना आएगा? Sixteen whole four upon eleven. तो आंसर क्या बन जाएगा? चार बजकर सोलह सही चार बट्टे ग्यारह मिनट। ये इसकी शॉर्ट ट्रिक रहती है। क्या ट्रिक रहती है? दोनों सुइयों में जितने मिनट का अंतर है उसमें आप ये देखो कि वो कितने डिग्री पूछ रहा है, डिग्री को सिक्सटी डिवाइड कर दो तो आपको ये पता चल जाएगा कि वो कितने मिनट का अंतर पूछ रहा है दोनों सुइयों में। पांच मिनट का अंतर, लेकिन अभी अंतर कितने मिनट का है? बीस मिनट का। तो पांच मिनट का अंतर क्या करा, हमने टोटल मिनट्स में से पांच लेस कर दिया, इसका मतलब मिनट वाली सुई को पंद्रह मिनट और चलना पड़ेगा। ठीक है, तो आंसर क्या आ जाएगा? सिक्सटीन और four upon eleven. I think लगभग सभी की समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आई थिंक इससे इजी मेथड नहीं मिल सकता किसी को भी सॉल्व करने के लिए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, चौबीस घंटे में घड़ी के दोनों सुइयां कुल कितनी बार समकोण बनाती हैं? केवल फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, आई थिंक सभी को पता होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड मैंने इसलिए दिया है क्योंकि ये केवल फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में डायरेक्ट पूछ लिया जाता है। ठीक है, सिंपल आपको पता है कि बारह घंटे में कुल बाईस बार समकोण बनता है, तो चौबीस घंटे में कितना बनेगा? Twenty two into two, forty four times. तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि एक घंटे में दो बार समकोण बनता है, तो बारह घंटे में कुल बाईस बार बनेगा। ठीक है, चलिए हाँ, अब देखते हैं यदि कभी क्लॉक में वो आपको डायरेक्शन मिक्स कर दे, क्लॉक में क्या कर दे भैया? डायरेक्शन मिक्स कर दे, तो क्वेश्चन नंबर थर्ड को ध्यान से देखिए क्या कह रहा है। यदि घड़ी में तीन बजकर तीस मिनट का समय है तथा घंटे की सुई साउथ ईस्ट की ओर है, तो मिनट वाली सुई किस दिशा में होगी? ठीक है, चलिए इसको आप सॉल्व करिए जब तक मैं इसका डायग्राम ड्रॉ कर देता हूं यहाँ पर।
ठीक है, ये लगभग हमारा डायग्राम बना, थोड़ी क्लॉक टेढ़ी हो गई है। उसने बोला यदि घड़ी में तीन बजकर तीस मिनट का समय है तथा घंटे की सुई साउथ ईस्ट में है। अब देखो तीन पर परफेक्ट हमारा क्या रहता है, ईस्ट रहता है। नाइन पर परफेक्ट क्या रहता है हमारा, वेस्ट रहता है। ट्वेल्व पर नॉर्थ रहता है और सिक्स पर क्या रहता है भैया, साउथ। ठीक है, क्लॉक में ये टाइम बनाया जाता है और बारह से तीन के मध्य का जो भी समय होगा वो कंप्लीट नॉर्थ ईस्ट कहलाता है। तीन से छह के बीच का जो समय होगा वो कंप्लीट पूरा समय साउथ ईस्ट कहलाएगा। ये आपका साउथ वेस्ट कहलाएगा और ये आपका नॉर्थ वेस्ट कहलाएगा। उसने जैसा कि क्वेश्चन में दे रखा है, यदि तीन बजकर तीस मिनट पर, ठीक है भैया क्या कर रहा है, यदि तीन बजकर तीस मिनट पर घंटे की सुई साउथ ईस्ट में, आपको पता है कि तीन तीस पर घंटे की सुई कहाँ होती है, यहाँ होता है, इसका मतलब ये किस दिशा में, साउथ ईस्ट में, ठीक है। तो पूछ रहा है क्या मिनट वाली सुई किस दिशा में होगी, हमको पता है कि सिक्स पर क्या होता है, साउथ होता है, है ना। तो मिनट वाली सुई साढ़े छह बजे मतलब तीन बजकर तीस मिनट पर कहाँ होगी, सिक्स पर होगी। तो सिक्स पर कौन सी डायरेक्शन हो गई, बी साउथ। तो भैया इसमें आपका आंसर क्या आ जाएगा, बी दक्षिण दिशा आ जाएगी। लगभग सभी की समझ में आ गया होगा, बड़ा साधारण सवाल है। जब मैंने डायरेक्शन पढ़ाई थी तब भी मैंने डायरेक्शन में क्लॉक वाले क्वेश्चन कराए थे, उसी में हमने इसे आगे कंटिन्यू कर लिया है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर भी मिलता जुलता है। यदि घड़ी में छह बजकर बीस मिनट का समय है तथा मिनट की सुई साउथ ईस्ट की ओर है, छह बीस, ध्यान से सुनिएगा, तो घंटे वाली सुई किस दिशा में होगी? इस क्वेश्चन में गलत होने के चांसेस ज्यादा हैं, इसीलिए इस क्वेश्चन को ध्यान से करिएगा भैया। चलिए आप करिए, जब तक मैं इसका डायग्राम ड्रॉ कर देता हूं आपके लिए, थोड़ा क्वेश्चन इजी हो जाएगा। Twelve three six nine ten eleven one two four five seven और एट। क्या कह रहा है भैया, छह बजकर बीस मिनट का समय, ठीक है, छह बजकर बीस यदि हम इस घड़ी में बजाते हैं तो ये हो गया ट्वेंटी, और आवर की जो होगी वो सिक्स से थोड़ी सी आगे चली जाएगी। ये आवर लिख लो, ये मिनट लिख लो, और समय हो रहा है छह बीस, ठीक है। अब देखो वो आपसे कह रहा है, क्या कह रहा है, छह बजकर बीस मिनट का समय, मिनट की सुई साउथ ईस्ट में, ठीक है भैया, मिनट की तो साउथ ईस्ट ही कहलाएगी। देखो तीन से छह बजे के बीच का पूरा समय क्या कहलाता है, साउथ ईस्ट कहलाता है।
ठीक है, अब यदि आगे देखते हैं हम, ठीक है, तो आपका लेकिन साढ़े छह बजे आपकी जो आवर वाली सुई होगी वो कहाँ होगी, सिक्स से थोड़ा सा आगे जाएगी। मैंने आपको बताया था कि परफेक्ट थ्री, सिक्स, नाइन और ट्वेल्व इन पर ही आपकी चारों दिशा नाइन्टी डिग्री पर होती हैं। यदि इससे थोड़ा सा भी आगे समय होगा तो वो आपकी क्या कहलाएगी, को डायरेक्शन कहलाएगी। इसका मतलब आपका आंसर क्या आएगा, सी दक्षिण पश्चिम आएगा। समझ में आ गया सभी के? समझ में आया कि नहीं आया, जल्दी से बताइए। चलिए ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट वन देखते हैं। देखिए क्या कह रहा है, एक कंपनी के प्रबंधक निदेशक ने साक्षात्कार लेने के लिए हॉल में बारह तीस से दस मिनट पूर्व प्रवेश लिया। वह चेयरमैन से बीस मिनट पूर्व आया था तथा चेयरमैन तीस मिनट विलंब से आया था आया था। साक्षात्कार का नियत समय क्या था? करिए इसे। क्वेश्चन नंबर फाइव बड़ा इजी क्वेश्चन है। ये देखिए लैंग्वेज के क्वेश्चन है, ठीक है, तो आपको लैंग्वेज समझनी होगी, फिर मैं इसका करने का सही तरीका बताऊंगा। देखिए बड़ा आसान सा सवाल है, पहले आप इसकी लैंग्वेज पढ़ लीजिए ध्यान से। और जितने भी स्टूडेंट्स हैं पेन पेपर साथ लेके बैठे हैं। कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, एक फ़ोन से तो क्लास कंटिन्यू कर लेंगे और दूसरे फ़ोन को बराबर में रख लेंगे, उसमें अमूमन लगभग एक दो फ़ोन तो घर में सभी के होते हैं ना, तो एक फ़ोन से तो उन्होंने क्या करा, क्लास कंटिन्यू कर दी। वो क्लास अपने फ़ोन से कंटिन्यू नहीं करेंगे, दूसरे फ़ोन से करेंगे, पे, पेरेंट्स का हो, ब्रदर का हो, सिस्टर का हो, और अपने फ़ोन से साथ में क्या करेंगे, कोई भी चैट बॉक्स खोल लेते। तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि इससे क्या होता है, आपका डिस्टर्बेंस होता है। सपोज करो मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ, तभी आपका मतलब दूसरा फोन रिंग कर गया तो आपका क्या होगा, आपके फोन पर कॉल आ गया तो आपका माइंड डाइवर्ट होगा। इसीलिए आप जब भी क्लास अटेंड करें कोशिश ये करिए कि अपने ही फोन से क्लास अटेंड करें तो आप, ताकि आपका कंसंट्रेशन उसमें रहे। अदरवाइज दूसरे फोन से क्लास अटेंड कर रहे हैं, अपने फोन में चैट बॉक्स ओपन कर रखा है तो कुछ समझ में नहीं आएगा, सब जीरो होता जाएगा, ऊपर से जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर मैं फाइव बता देता हूं। उसने बोला एक कंपनी के प्रबंध निदेशक ने, मतलब जो उसका कंपनी का प्रबंधक है, उसने बारह बीस से दस मिनट पूर्व प्रवेश लिया। इसका मतलब ये कितने बजे पहुंचा? बारह बीस पर पहुंचा। कंपनी का प्रबंधक लिख लो उसे, निदेशक का कंपनी का प्रबंधक बारह बीस पर पहुंचा। क्या कह रहा है? वह चेयरमैन से बीस मिनट पहले आया तथा चेयरमैन तीस मिनट विलंब से आया था। वह चेयरमैन से बीस मिनट पूर्व आया तथा चेयरमैन तीस मिनट विलंब से आया था। ठीक है, तो आपको ये बताना है कि वह साक्षात्कार का नियत समय क्या था। अब देखिए चेयरमैन से बीस मिनट पूर्व आया और चेयरमैन तीस मिनट लेट था, इसका मतलब वो भी कितना लेट हो गया चेयरमैन से, दस मिनट लेट हो गया ना, क्योंकि यदि वो तीस मिनट पहले आता तो तभी तो ये थर्टी आपका इक्वल होता है। इसका मतलब वो बीस मिनट पहले आया और चेयरमैन तीस मिनट लेट था, इसका मतलब दस मिनट वो भी लेट हो गया। तो इसका मतलब बारह बीस पर आने पर वो दस मिनट लेट है, तो इसका मतलब सही समय क्या होगा साक्षात्कार का, बारह दस होगा, क्योंकि भाई वो तीस मिनट लेट से आने वाले चेयरमैन से बीस मिनट पहले आया, इसका मतलब वो भी कितना लेट हो गया, दस मिनट लेट हो गया ना। यदि वो तीस मिनट पहले आता तो सही समय पर आता, इसका मतलब वो भी दस मिनट लेट है। तो आंसर क्या आएगा, बी आएगा, बारह दस। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए इस क्वेश्चन को बड़े ध्यान से करेंगे भैया, क्योंकि ये क्वेश्चन लैंग्वेज का है। इस क्वेश्चन को जिस विद्यार्थी ने सही कर लिया इसका मतलब उसके क्लॉक के सारे क्वेश्चन समझ में आ गए। क्या कह रहा है, रविवार दोपहर बारह बजे मेरी घड़ी पांच मिनट आगे थी तथा मनोज की घड़ी छह मिनट पीछे थी। बुधवार शाम आठ बजे मेरी घड़ी एक मिनट पीछे थी तथा मनोज की घड़ी तीन मिनट आगे थी। हम दोनों की घड़ियों ने सही समय कब बताया होगा? करिए इसे सॉल्व जल्दी से। क्वेश्चन नंबर सिक्स जिसने सही कर लिया इसका मतलब उसके क्लॉक के लगभग जो लॉस और गेन वाले क्वेश्चन कराए थे मैंने, सभी क्वेश्चन उसकी समझ में आ गए। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स को ध्यान से करिए, बड़ी ध्यान से। पहले आप सभी प्रयास करिए, फिर इसको मैं बहुत ही इजी और शॉर्ट ट्रिक में बताऊंगा। केवल एक लाइन का क्वेश्चन है।
आज क्लास के लास्ट में मैं जितनी भी क्लॉक में मैंने क्वेश्चंस कराए हैं सबका मैं रिकैप कराऊंगा, रिवाइज कराऊंगा, recap in the sense revise कराऊंगा डे वन से लेकर आज तक के। तो इसीलिए लास्ट में आपको पूरी क्लास अटेंड करनी है लास्ट तक। ऐसा नहीं है कि सर क्वेश्चन कंप्लीट हो गए केवल सर हैंड रिटन क्वेश्चन करा रहे हैं, नहीं, उनको कराने का यही मतलब है, उनमें ऑप्शन नहीं होंगे, केवल क्वेश्चन लिखा जाएगा आपके सामने, आपको सॉल्व करके आंसर देना है, ठीक है। और मैं जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं चैट बॉक्स में रहता हूं, तो मैं देखता रहूंगा कि किस स्टूडेंट ने प्रॉपर क्वेश्चन सॉल्व करे हैं, किसने नहीं करे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। क्या कह रहा है, रविवार दोपहर बारह बजे का समय है, ठीक है। मेरी घड़ी पांच मिनट आगे थी, तो मेरी घड़ी में तो समय होगा बारह पांच, और मनोज की घड़ी छह मिनट पीछे थी। इसका मतलब मनोज की घड़ी छह मिनट पीछे थी, तो इस घड़ी में बारह बजे कितना समय होगा, ग्यारह चौवन। मतलब ये तो हो गया प्लस फाइव और ये हो गया माइनस सिक्स। इसका मतलब अभी हम दोनों की घड़ियों में कितने मिनट का अंतर है, ग्यारह मिनट का। इसको लिखते चलो। अब बात करेंगे, रविवार दोपहर की बात हो गई, अब बात करते हैं अगले दिन कौन सा दे रहा है वो, बुधवार शाम आठ बजे, ठीक है भैया, इसको यहां लिख लेते हैं, बुधवार शाम आठ बजे। अब जो मेरी घड़ी थी वो क्या कह रहा है, एक मिनट पीछे थी, तो मेरी घड़ी में तो सात उनसठ का समय होगा, इसका मतलब माइनस वन लिख लूं। और मनोज की जो घड़ी थी वो तीन मिनट आगे थी, तो इसमें आठ तीन लिख लूं। इसका मतलब अब इन दोनों घड़ियों में कितने मिनट का अंतर है, चार मिनट का। इसका मतलब देखो, पहले मनोज की घड़ी ग्यारह मिनट पीछे थी, अब मनोज की घड़ी चार मिनट आगे आ गई। इसका मतलब मनोज की घड़ी कुल कितना तेज हुई, यहां पर देखिए टॉप में पंद्रह मिनट तेज हुई, सबसे ऊपर देखिए। इसका मतलब मनोज की घड़ी कितना मिनट तेज हुई, पंद्रह मिनट। पंद्रह मिनट तेज होने में उसे कितना समय लगा, रविवार दोपहर बारह बजे से बुधवार शाम आठ बजे तक टोटल घंटे होते हैं एट्टी। पंद्रह मिनट तेज होती है अस्सी घंटे में, तो एक मिनट तेज होगी अस्सी डिवाइडेड बाई फाइव। अब शुरू में उसकी घड़ी कितनी मिनट पीछे, ग्यारह। यदि इसको मैं ग्यारह मिनट तेज कर दूं तो वही स, वह सही समय देगी, तो कैलकुलेशन बन जाएगी eighty into eleven upon fifteen. जब इसको आप सॉल्व करोगे, इस कैलकुलेशन को ध्यान से देखिए, तो क्या बन जाएगा, fifty eight whole two by three. इसको कन्वर्ट कर लो आवर्स में, एक आवर एक दिन में कितने घंटे होते हैं, चौबीस, तो टू डे टेन आवर और फोर्टी मिनट ये रहेगा। अब देखो ऐसे जोड़ दो, यदि सोमवार में दो दिन जोड़ोगे तो मंगलवार क्या हो जाएगा, रविवार में दो दिन जोड़ो, सोमवार मंगलवार, बारह बजे थे बारह बजे, तो आंसर क्या आ जाएगा, बी।
ठीक है, कैलकुलेशन थोड़ी टफ है, इसको नोट कर लीजिए, फिर मैं इसको भी सिंगल लाइन में बताता हूं जल्दी से। ठीक है, अगर रविवार दोपहर बारह बजे में दो दिन दस घंटे चालीस मिनट जोड़ोगे तो मंगलवार रात्रि दस बज के चालीस मिनट आंसर आएगा। ठीक है, देखो ये तो रहा इसका प्रॉपर कैलकुलेशन। अब इसको शॉर्ट ट्रिक से देखते हैं एक लाइन में। ठीक है भैया, चलिए, रविवार दोपहर बारह बजे मेरी घड़ी पांच मिनट आगे है, शॉर्ट में कैसे करेंगे, प्लस फाइव, और मनोज की घड़ी कितने मिनट पीछे है, छह, इसका मतलब इन दोनों में कितने मिनट का अंतर है, ग्यारह मिनट का। ये तो हो गई सोमवार की बात, रविवार की बात। बुधवार को क्या कह रहा है, मेरी घड़ी एक मिनट पीछे है और मनोज की घड़ी तीन मिनट आगे है। अब इन दोनों घड़ी में कितने मिनट का अंतर हो गया, चार मिनट का। इसका मतलब पहले तो मनोज की ग्यारह मिनट पीछे थी, अब चार मिनट आगे हो गई, तो पंद्रह मिनट तेज कितने समय में हुई, अस्सी घंटे में। अस्सी घंटे कैसे, रविवार दोपहर बारह बजे से बुधवार शाम आठ बजे, तो एक मिनट तेज होगी एट्टी अपॉन फिफ्टीन में। वो ये कह रहा है कि हम दोनों ने, हम दोनों की घड़ियों ने सही समय कब दिखाया होगा, जब मनोज की घड़ी ग्यारह मिनट आगे आ जाएगी तो सही समय दिखा देगी, तो eighty upon fifteen into eleven, तो ये कैलकुलेशन बन जाएगी fifty eight whole two by three hour. आप सभी जानते हैं कि एक दिन में ट्वेंटी फोर आवर्स, तो ये बन जाएगा फोर्टी एट आवर। ये तो कंप्लीट आवर में ही लिखा हुआ है, इसको डेज में कन्वर्ट कर लेते हैं। इसका मतलब ये हो जाएगा टू डेज टेन आवर। आप टू बाई थ्री आवर्स को कन्वर्ट करेंगे तो फोर्टी मिनट बन जाएगा। इसका मतलब ये अतिरिक्त समय आ गया जो घड़ी को चलना होगा। तो रविवार दोपहर बारह बजे में जब हम ये समय ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, मंगलवार रात्रि दस बज के चालीस मिनट। ठीक है, इसको नोट कर लीजिए, फिर नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखते हैं जल्दी से। चलिए नेक्स्ट वन देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए बड़ा अच्छा सवाल आया है। किसी घड़ी में बारह को एक से, ग्यारह को दो से, बारह को एक से और ग्यारह को दो से, और आगे भी यही क्रम जारी रहे, इस प्रकार से अंक बदलें, तब सामान्य घड़ी में तीन बजकर चालीस मिनट, तो इस घड़ी में क्या समय होगा? यदि किसी सामान्य घड़ी में तीन बजकर चालीस मिनट का समय है तो इस घड़ी में क्या समय होगा? ग्यारह बीस, नौ चालीस, ग्यारह चालीस या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर सेवन जल्दी से ध्यान से करिए। ठीक है भाई, क्वेश्चन नंबर सेवन बिल्कुल डिफरेंट क्वेश्चन है, और जैसे कि मैंने कहा है कि क्लास के लास्ट में डे वन से लेकर आज तक जितने भी टाइप हमने करे हैं सबका एक एक क्वेश्चन मैं आपको प्रैक्टिस के लिए दूंगा, ताकि आपको रिवाइज होता जाए और साथ में आपको मैं इसको डायरेक्ट आंसर बताऊंगा, ऑप्शन नहीं होंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर जल्दी से सेवन को सॉल्व कर लीजिए, क्या कह रहा है। जब तक मैं सामान्य घड़ी का डायल बना देता हूं आपके सामने, ताकि आपको थोड़ी सी जब मैं एक्सप्लेन करूं तो हेल्प मिल जाए।
Twelve, three, six, nine, ten, eleven, one, two, four, five, seven और एट। ठीक है, ये तो सामान्य घड़ी हो गई। इसमें क्या करा, बारह को एक से, ग्यारह को दो से और आगे भी यही क्रम जारी रहे। ठीक है, अब इस घड़ी में कितना समय बताना है भैया, उसने आपको बताया तीन बजकर चालीस मिनट। इस घड़ी में तीन बजकर चालीस मिनट का समय है। तब सामान्य घड़ी में तीन बजकर चालीस मिनट का समय है, तो इस घड़ी में समय क्या होगा? ठीक है, सामान्य घड़ी में तीन चालीस है, तो इसका मतलब आवर का नंबर आपका आ गया यहाँ पर, ये तीन से थोड़ा सा आगे, और चालीस का मतलब हो गया ये हो गया यहाँ पर। तो ये सामान्य घड़ी में तो समय हो गया तीन चालीस का, लेकिन आपको इस घड़ी में समय बताना है कि कितना होगा। ठीक है, जल्दी से बताइए, जब सामान्य घड़ी में तीन बजकर चालीस मिनट का समय है तो इस घड़ी में समय क्या होगा? देखते हैं किसका जवाब सही आता है। कर लिया हो, आई थिंक सभी ने कर लिया होगा इस क्वेश्चन की कैलकुलेशन। ग्यारह बीस, नौ चालीस, ग्यारह चालीस, या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, देखिए अब देखिए इसमें जो टाइम चलेगा वो ऐसे चलेगा, one two three four five six. इसका मतलब ये सामान्य घड़ी में तीन बजकर चालीस मिनट है, तो इस घड़ी में ये नौ का नंबर है, तो इसका मतलब आवर का नंबर तो हो गया आपका नाइन। लेकिन ये आपके मिनट ऐसे चलेंगे पांच दस पंद्रह बीस, तो आंसर क्या आएगा, नौ बीस आएगा। तो डी इनमें से कोई नहीं। ठीक है, क्योंकि दस भैया पूरे कंप्लीट कब होंगे, जब वो दस से ऊपर जाएगा। अभी तो ऐसे चल रहा है ना, one two three four five six, इसका मतलब नौ बजकर बीस मिनट है, क्योंकि ये रिवर्स कर दिया उसने क्लॉक को। ठीक है, तो आंसर क्या आ जाएगा, नौ बजकर बीस मिनट होगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा लगभग सभी के, क्योंकि सामान्य घड़ी में तीन चालीस हो गई, लेकिन जब इस घड़ी की बात करेंगे तो इसमें नंबर रिवर्स है ना, तो इसका मतलब काउंटिंग एंटी क्लॉक होगी। ये इस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट था। ठीक है, तो आंसर क्या आएगा, इनमें से कोई नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है।
एक बस स्टैंड से प्रत्येक तीस मिनट पर एक बस दिल्ली के लिए जाती है, ध्यान से करिएगा। एक बस स्टैंड से प्रत्येक तीस मिनट पर एक बस दिल्ली के लिए जाती है। यात्री के पूछने पर क्लर्क ने बताया कि एक बस दस मिनट पहले गई है तथा अगली बस दस पंद्रह पर जाएगी। यात्री को क्लर्क से यह सूचना कब मिली? बड़ा साधारण सा सवाल है, लेकिन ये लगभग क्लॉक के कभी कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, जैसे कि ये था मैनेजर वाला क्वेश्चन था। इन क्वेश्चंस को बड़ा आपको ध्यान से करना है, ठीक है भैया। तो करिए क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है। और जैसे कि मैंने आपसे कहा है कि लास्ट क्लास में मैं कंप्लीट क्लॉक रिवाइज करा दूंगा, जो भी टाइप कराए थे मैंने, आई थिंक डे वन में बेसिक क्वेश्चन रहे थे वो भी बता दूंगा, एक रिवाइज हो जाएगा आपका पूरा। और बाकी जो हमारी टू पी एम क्लास रहती है उसमें इससे रिलेटेड क्वेश्चन हम कर ही रहे हैं डेली। आई थिंक सभी ने ये क्वेश्चन नंबर एट कर लिया होगा, बड़ा साधारण सा सवाल है, लेकिन बस लैंग्वेज को ध्यान से रखना है। यदि लैंग्वेज आपने जरा सी भी गलत करी तो पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए मैं इसको बता देता हूँ क्या कह रहा है। प्रत्येक तीस मिनट पर एक बस जाती है, तो हम दूसरी बस का समय देखते हैं। जो सेकंड बस है वो कब जाएगी? दस बज के पंद्रह मिनट पर। और अंतराल कितना है इनमें? तीस मिनट का अंतराल है। मतलब मैं लिख देता हूं अंतराल कितना है इनमें, तीस मिनट का। इसका मतलब पहली वाली बस कितनी जाएगी? लगभग नौ पैंतालीस पर। ये फर्स्ट बस का टाइम हो गया। वो कह रहा है एक बस दस मिनट पहले निकल चुकी है। अब वो इस बात को कब कहेगा? जब इसमें हम दस मिनट ऐड कर देंगे। इसका मतलब वो क्लर्क से नौ बज के पचपन मिनट पर ये वाली बात कहेगा कि एक बस भैया दस मिनट पहले गई है और अगली बस दस बज के पंद्रह मिनट पे आएगी। तो आंसर क्या आएगा? नौ बज के पचपन मिनट सी आएगा। समझ में आ गया? फिर से समझा देता हूं। प्रत्येक तीस मिनट पर एक बस दिल्ली के लिए जाती है। यात्री के पूछने पर क्लर्क ने बताया कि एक बस दस मिनट पहले गई है तथा अगली बस दस पंद्रह पर जाएगी। तो हमने क्या करा, दूसरी बस के टाइम में से तीस मिनट घटा लिए, तो पहली बस का समय आ गया नौ पैंतालीस। अब नौ पैंतालीस में दस मिनट हमने ऐड कर दिए, क्योंकि वो ये वाली बात कब बोलेगा? नौ पचपन पर ही, नौ पचपन पर ही तो यह कह पाएगा कि एक बस दस मिनट पहले गई है। देखो पहली बस का कोई है नौ पैंतालीस पर, नौ पचपन पर भी तो यह कहेगा कि एक बस दस मिनट पहले गई है। इसका मतलब आंसर क्या आएगा? सी आ जाएगा। यात्री को यह सूचना नौ बजकर पचपन मिनट पर मिली। ठीक है भैया, लगभग सभी के समझ में आ गया होगा। बड़ा इजी क्वेश्चन है, क्लॉक का कैलकुलेशन है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। एक बस स्टैंड से प्रत्येक चालीस मिनट पर एक बस कानपुर के लिए जाती है। अब ध्यान से देखिएगा भैया, चालीस मिनट हो गई। यात्री के पूछने पर क्लर्क ने बताया कि एक बस बीस मिनट पहले गई है तथा अगली बस बारह बजे जाएगी। यात्री को क्लर्क से यह सूचना कब मिली? ध्यान से करिएगा, बड़ा साधारण सवाल है, लेकिन कभी-कभी इजी क्वेश्चन ही गलत हो जाते हैं और टफ क्वेश्चन आप इजीली कर लेते हैं। ठीक है भैया, करिए।
बिल्कुल, पहले सेकंड बस से पहली वाली बस का टाइम निकालो, फिर डिफरेंस उसमें से लेस करो, फिर जो टाइम है उसे ऐड कर दो। जल्दी से करिए क्वेश्चन नंबर नाइन, फिर आगे क्वेश्चन देखते हैं, कंप्लीट करते हैं, फिर आपका एक रिवाइज करा दूंगा मैं पूरा चैप्टर जो भी है। चलिए देख लेते हैं भैया क्या कह रहा है। एक बस स्टैंड से प्रत्येक चालीस मिनट पर एक बस कानपुर के लिए जाती है। यात्री के पूछने पर क्लर्क ने बताया कि एक बस बीस मिनट पहले गई है तथा अगली बस बारह बजे जाएगी। ये हमारे काम की इंफॉर्मेशन है पहले। तो सेकंड बस का जो टाइम है वो कितने बजे है? बारह बजे है, लेकिन अंतराल कितना है? चालीस मिनट का है, तो चालीस इसमें से घटा दो। इसका मतलब जो पहले वाली बस है वो कब गई होगी? ग्यारह बजकर बीस मिनट पर गई होगी, ग्यारह बीस पर जाएगी, क्योंकि यदि मैं बारह में से चालीस मिनट घटाता हूं इसका मतलब पहली बस का समय आ गया ग्यारह बीस। अब वो ये कह रहा है कि बीस मिनट पहले एक बस गई है, इसका मतलब इसमें सिंपल बीस मिनट ऐड कर दो। तो क्लर्क ये वाली बात कब बोलेगा? ग्यारह चालीस पर बोलेगा। तो आंसर क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा। समझ में आ गया? एक बस स्टैंड से प्रत्येक चालीस मिनट पर बस जाती है, अगली बस बारह बजे जाएगी, बारह में से चालीस मिनट घटा लिए तो आंसर ग्यारह बीस बन गया। अब वो ये कह रहा है कि एक बस बीस मिनट पहले गई है, तो ग्यारह बीस प्लस बीस ग्यारह चालीस, इसका मतलब ग्यारह चालीस पर वो ये वाली बात कह पाएगा कि एक बस भैया बीस मिनट पहले गई है और अगली बस बारह बजे जाएगी। ठीक है, समझ में आ गया सभी के? नोट कर लीजिए इसे जल्दी से। आई थिंक पेन पेपर लेके सभी बैठे होंगे। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन, एक रेलवे स्टेशन से प्रत्येक पचास मिनट पर एक ट्रेन दिल्ली के लिए जाती है। यात्री के पूछने पर क्लर्क ने बताया कि एक ट्रेन पंद्रह मिनट पहले गई है तथा अगली ट्रेन चौदह बजे जाएगी। अब देखिए चौदह लिखा हुआ है, इसको आप साधारण भाषा में कन्वर्ट कर लीजिएगा क्योंकि रेलवे में चौदह पंद्रह सोलह सत्रह ही चलते हैं। ठीक है, इसका मतलब अगली ट्रेन दो बजे जाएगी। करिए इसे सॉल्व जल्दी से।
देखिए बड़ा साधारण सा सवाल है, रेलवे का है बस का है, एक ही बात है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। <clears throat> चलिए मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। अगली ट्रेन चौदह बजे जाएगी, चौदह को हमने कन्वर्ट कर लिया है, इसमें से बारह डायरेक्ट मैं यहीं लेस कर दे रहा हूँ। इसका मतलब जो सेकंड वाली ट्रेन है वो हमारी दो बजे जाएगी। अब यदि इसमें से मैं पचास मिनट घटा दूं तो पहली ट्रेन का टाइम आ जाएगा। इसका मतलब पहली ट्रेन गई होगी एक बज के दस मिनट पे। भाई दो में से सीधी सी बात है पचास मिनट घटा दोगे तो इसका मतलब पहली ट्रेन आ गई एक दस पे। अब यात्री के पूछने पर क्लर्क ने बताया कि एक पंद्रह पंद्रह मिनट पहले गई है। इसका मतलब सिंपल इसमें क्या करो, पंद्रह मिनट ऐड कर दो। इसका मतलब एक पच्चीस पर ही तो ये क्लर्क वाली बात कह कह पाएगा कि भैया एक ट्रेन पंद्रह मिनट पहले गई है, अगली ट्रेन दो बजे जाएगी। तो आंसर क्या आएगा फर्स्ट टेंथ क्वेश्चन का ए आएगा one twenty five. I think सभी की समझ में आ गया होगा, बड़ा साधारण सवाल था। ठीक है, यदि आपको कभी भी चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह रेलवे वाले क्वेश्चन में देखने को मिले तो तुरंत उसमें से ट्वेल्व को सब्ट्रैक्ट कर लीजिए, तो आपके पास एग्जैक्ट आंसर आ जाएगा कि वो आपसे क्या कहना चाह रहा है। ठीक है, चलिए मैं इसे फिर से बता देता हूँ क्योंकि इसमें पचास मिनट का अंतर है। देखिए दो बजे जाएगी हमारी अगली ट्रेन, ये सेकंड है, पचास मिनट के अंतर पर चल रही है। यदि दो में से मैं पचास मिनट घटा देता हूँ तो इसका मतलब सीधी सी बात है एक बज के दस मिनट आंसर बन जाएगा। इसका मतलब पहली वाली ट्रेन एक दस पे गई होगी। अब क्लर्क ये कह रहा है कि भैया पंद्रह मिनट पहले एक ट्रेन छूट गई है तो पंद्रह इसमें ऐड कर दो, तो आंसर क्या आ जाएगा, एक पच्चीस आ जाएगा। ठीक है, आज लगभग हमने ये क्लॉक के सभी टाइप के क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए। अब मैं जल्दी से जो मैंने डे वन बताया था वो मैं आपको एक रिवाइज करा देता हूँ, क्योंकि कुछ स्टूडेंट हमारे साथ पार्ट टू से जुड़े थे, कुछ पार्ट थ्री से जुड़े थे और आई थिंक कुछ पार्ट फोर में जुड़े होंगे। ठीक है, तो डे वन मैंने आपको सबसे पहले ये बताया था, बस केवल फाइव टू सेवन मिनट पे आपका पूरा रिकैप हो जाएगा। ये आपकी क्लॉक है ट्वेल्व थ्री सिक्स नाइन, थोड़ा डायग्राम चेंज हो गया है। इसमें मैंने आपको तीन हैंड बताए थे, सबसे छोटा तो बताया था मैंने आपको मिनट का, सपोज करिए कि तीन बज रहे हैं, ये आवर का, ये मिनट का और ये सेकंड का। मैं लिख देता हूं आवर, मिनट और सेकंड। ठीक है, इसमें मैंने बताया था कि जो सेकंड वाली सुई होती है सेकंड वाली सुई द्वारा एक मिनट में बना कोण, ये किसके बराबर होता है भैया? 360 डिग्री के। ये बेसिक रिपीट करा रहा हूं। अब मिनट वाली सुई एक मिनट में एंगल बनाती है सिक्स डिग्री का। कॉन्सेप्ट के लिए आप क्लास प्रॉपर देख लेना, मैं शॉर्ट में बता दे रहा हूं। और आवर वाली सुई एक मिनट में कौन बनाती है? वन बाई टू डिग्री का। ठीक है, एक तो मैंने डे वन आपको ये बेसिक बताया था, मैं लिखता भी जा रहा हूं ताकि आपको थोड़ा सा याद आ जाए। ये मैंने आपको डे वन बेसिक बताया था और मैंने वो वाले क्वेश्चन कराए थे कि एक घड़ी मंडे टेन ए एम सही समय दिखा रही है, चार घंटे में बारह सेकंड स्लो हो जाती है, तो ट्यूसडे का उसका सही समय क्या होगा। ठीक है, ये तो बात रही डे वन की। अब देखिए डे टू पर मैंने जो आपको कराया था वो क्या कराया था? डे टू पर मैंने आपको एंगल फाइंड आउट करना कराया बताया था। जैसे इसके लिए हम इमेज बना लेते हैं, twelve three six nine ten eleven one two four five और सेवन एट। उसने बोला जैसे कि चार बज रहे हैं, ठीक है, तो दोनों सुइयों के मध्य कितने अंश का कोण बनेगा? तो मैंने क्या बताया था, थीटा बराबर क्या होता है, दोनों सुइयों में मिनट का अंतर into thirty plus minus minute upon two. ठीक है, ये इसके लिए मैंने बताया था कि ये क्लॉक के लिए यूनिवर्सल फॉर्मूला रहेगा। यहाँ पर मिनट अपॉन फाइव कर लो, यदि आपके मिनट फाइव की मल्टीपल में नहीं है तो उसे अंदर डिवाइडेड बाय फाइव कर देना। यदि तीस मिनट है तो इसका मतलब नंबर लिखा जाएगा छः, पंद्रह मिनट है तो नंबर लिखा जाएगा तीन, और दस मिनट तो नंबर लिखा जाएगा तो दो। लेकिन यदि आपके मिनट ऐसे हैं, बारह है, तेरह है, सत्रह है, उन्नीस है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर मिनट अपॉन फाइव कर लेंगे। ठीक है, डे टू में मैंने आपको ये बताया था, याद आ गया होगा सभी को, है ना। अब डे टू के साथ में मैंने आपको मिरर वाला क्वेश्चन भी कराया था, है ना, डे टू में मिरर वाला भी कराया था ना, तो बता देता हूँ मिरर वाले में मैंने आपको क्या बताया था। उसमें मैंने डे टू में वर्टिकल मिरर कराया था, आप सभी को यदि याद हो तो, है ना। बस एक दो पॉइंट और हैं ताकि आपका पूरा एक रिवाइज हो जाएगा, फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, एक रिकैप हो जाएगा आपका, सर ने हमें ये ये पढ़ा दिया और हमें कितना आता है। ठीक है, इसमें मैंने वर्टिकल मिरर बताया था। वर्टिकल का मतलब क्या होता है, लंबवत दर्पण। ठीक है, वर्टिकल मिरर लंबवत दर्पण बताया था। उसमें मैंने क्या बताया था, जब भी आपको इमेज फाइंड आउट करनी है तो आईटी बराबर क्या हो जाएगा, eleven sixty minus real time, ये इसके लिए फॉर्मूला था। उसी के साथ में आप हॉरिजॉन्टल भी देख लो, वो मैंने डे थ्री बताया था, मैं लिख देता हूँ। डे थ्री की क्लास में था हॉरिजॉन्टल मिरर का क्वेश्चन था, क्या था? आईटी बराबर 1160 माइनस, सॉरी 1160 नहीं, आईटी बराबर 1830 था, 1830 माइनस रियल टाइम। ये हमने डे थर्ड में कंप्लीट करा था, ठीक है। ये डे टू और डे थ्री की बात हो गई, ठीक है। इसमें मैंने आपको डे थ्री में एक चीज और बताई थी, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए डे थ्री में बताया था जब घड़ी की दोनों सुइयां एक साथ हों, याद आया? इसके लिए फॉर्मूला था minute into twelve upon eleven, note करते चलना। और समकोण के लिए फॉर्मूला था मिनट, दोनों सुइयों में मिनट का अंतर plus fifteen into twelve upon eleven. और विपरीत के लिए फॉर्मूला था one eighty, thirty plus minute into twelve upon eleven, ठीक है भैया। तो डे थ्री के लिए हो गया, डे थ्री में हमने ये सब कंप्लीट करा था। अब डे फोर में जो मैंने आज कंप्लीट कराया वो आपके सामने ही होगा, केवल उसमें मैंने आपको एक नया ये बताया था कि जब भी वो ये पूछे कि कितने मिनट पर तीस अंश का कोण बनेगा, या कितने मिनट पर नब्बे अंश का कोण बनेगा, या कितने मिनट पर एक सौ अस्सी अंश का कोण बनेगा, तो आप क्या करेंगे, इसको सिक्स से डिवाइड कर लेंगे। इसका मतलब तीस मिनट का कोण बनने के लिए पांच मिनट का अंतर होना चाहिए, नब्बे मिनट का कोण बनने के लिए पंद्रह मिनट का, और एक सौ अस्सी के लिए तीस मिनट का, ठीक है। तो इसको आप शॉर्ट ट्रिक से अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। लगभग सभी की समझ में आज की क्लास आ गई होगी, ठीक है। यदि आपने अभी तक प्लस या आइकॉनिक में Subscription नहीं लिया है तो जल्दी से प्लस या आइकॉनिक में Subscription लें। और यदि Unacademy में कहीं भी आपको कोई रेफरल कोड यूज करना है तो आप PA01 करें, इससे आपको टेन परसेंट का ऑफ रहेगा। और जो भी आपके स्कॉलरशिप के एग्जाम चल रहे हैं वहां भी यदि आपको रेफरल कोड डालना है तो आप PA01 डालें, ठीक है। बाकी आपसे मुलाकात होगी टू पी एम और फोर पी एम पर, ठीक है। यदि किसी का कोई डाउट है तो टेलीग्राम पर मेरे को सेंड कर सकता है।